Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, राजस्थान के सेकंड राउंड ऑफलाइन का detailed schedule आ चुका है। इसमें जिन कैंडिडेट को फर्स्ट राउंड में सीट मिल गई है और जो सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं या फिर जिन्होंने न्यू फ्रेश रजिस्ट्रेशन किया है वो इसके लिए पार्टिसिपेट कर सकते हैं सेकंड राउंड के लिए। ये ऑफलाइन अलॉटमेंट है और स्टूडेंट को प्रेजेंट रहना होगा काउंसलिंग वेन्यू पर। तो इसमें जो काउंसलिंग वेन्यू है वो गवर्नमेंट डेंटल कॉलेज जयपुर है, जहां पर आपको प्रेजेंट होना है। इसमें अलग अलग merit wise schedule दे रखा है। तो ये ग्यारह से सत्रह दिसंबर दो हज़ार बीस तक का शेड्यूल है ये ऑफलाइन काउंसलिंग का। तो इनमें जिन कैंडिडेट को गवर्नमेंट सीट अलॉट हो जाती है वो कैंडिडेट बारह से पंद्रह के बीच में न्यू मेडिकल जो न्यू एकेडमिक ब्लॉक है S M S medical college Jaipur में, वहाँ रिपोर्ट करना है, वहाँ डी डी डिपॉजिट करनी है, बाकी सारी एडमिशन फॉर्मेलिटीज वहाँ पूरी करनी है। जिन कैंडिडेट को R U H S dental college allot होता है वो government dental college Jaipur report करेंगे बारह से पंद्रह के बीच में। इसके बाद में जिन कैंडिडेट को प्राइवेट मेडिकल कॉलेज अलॉट होता है वो सोलह से बीस दिसंबर के बीच में new academic block S M S medical college Jaipur report करेंगे। वहाँ उनको डी डी डिपॉजिट करनी होगी, फीस पेमेंट करके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट डिपॉजिट करके बाकी एडमिशन फॉर्मेलिटीज़ पूरी करनी होगी। इसके बाद में मेडिकल बोर्ड के लिए जो अलॉटेड कॉलेज है, जिस कॉलेज में आपका अलॉटमेंट हुआ है उसमें इक्कीस और बाईस को मेडिकल होगा। और जो राउंड वन के जॉइंट कैंडिडेट हैं और जो राउंड टू में पार्टिसिपेट नहीं करना चाहते हैं, राउंड वन की सीट ही रखना चाहते हैं, तो वो अलॉटेड कॉलेज में ग्यारह से बाईस दिसंबर के बीच में जाकर के अपना मेडिकल वगैरह जो बाकी एडमिशन फॉर्मेलिटीज़ है वो पूरी कर लें। उनको सेकंड राउंड में आने की आवश्यकता नहीं है जो फर्स्ट राउंड की सीट रखना चाहते हैं। अब इसमें सेकंड राउंड के लिए merit वाइज दिया गया है। तो इसमें ग्यारह दिसंबर दो हज़ार बीस को जो राजस्थान मेरिट एक से चार सौ के बीच में ऑल कैंडिडेट हैं और इसके अलावा जो बाकी सारे पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट हैं उनको आठ बजे प्रेजेंट होना है। और इसके बाद में जो मेरिट लिस्ट चार सौ एक से आठ सौ तक है वो बारह बजे प्रेजेंट होना है काउंसलिंग वेन्यू पर। इसके बाद हम बात करें बारह तारीख की, तो मेरिट आठ सौ एक से बारह सौ के बीच में सभी कैटेगरी कैंडिडेट प्रेजेंट रहेंगे। इसके बाद में बारह बजे मेरिट बारह सौ एक से अठारह सौ ऑल कैटेगरी। इसके बाद में जो कैंडिडेट फर्स्ट दिन छूट जाते हैं वो कैंडिडेट भी रिपोर्ट कर सकते हैं। इसके बाद में थर्टीन्थ दिसंबर को सभी जो एस सी कैटेगरी के हैं अठारह सौ एक राजस्थान मेरिट से आगे वाले कैंडिडेट और सभी एम बी सी कैंडिडेट अठारह सौ एक से आगे वाले वो प्रेजेंट रहेंगे आठ बजे तेरह तारीख को। और सभी एन आर आई कैंडिडेट, सभी एस टी कैंडिडेट जिनकी मेरिट अठारह सौ एक से आगे है और सभी एस टी ए कैंडिडेट जिनकी मेरिट अठारह सौ एक से आगे है वो सारे तेरह तारीख को बारह बजे के बाद में प्रेजेंट रहेंगे काउंसलिंग वेन्यू पर। इसके बाद फोर्टीन्थ दिसंबर को अठारह सौ एक से तेईस सौ तक और बारह बजे तेईस सौ एक से अट्ठाईस सौ तक। इसके बाद में फिफ्टींथ दिसंबर को मेरिट अट्ठाईस सौ एक से पैंतीस सौ तक और बारह बजे पैंतीस सौ एक से पैंतालीस सौ के बीच। सोलह तारीख को मेरिट पैंतालीस सौ एक से सात हज़ार और बारह बजे के बाद सात हज़ार एक से दस हज़ार। सत्रह तारीख को मेरिट दस हज़ार एक से बाकी बचे हुए कैंडिडेट और फिर जो बाकी अदर एलिजिबिलिटी के कैंडिडेट हैं वो प्रेजेंट रहेंगे। इन डे में हर एक डेज जो दी गई है सीनियरिटी, उससे पहले वाले दिन के कैंडिडेट भी अवेलेबल होंगे नेक्स्ट डे। तो इस प्रकार से ये वेन्यू अलग अलग दिया गया है। मेरिट के अकॉर्डिंग आपको गवर्नमेंट डेंटल कॉलेज में रिपोर्ट करना है ऑफलाइन काउंसलिंग के लिए। अब इसमें आपको अपने लॉगिन से एंट्री टिकट डाउनलोड करना है। एंट्री टिकट डाउनलोड करने के बाद ही आप वहाँ जा सकते हैं। ये एंट्री कोड पर आपके क्यू आर कोड होंगे, वो वहाँ पर स्कैन होंगे। इसके बाद में अगर आपके पास एंट्री टिकट नहीं है तो फिर आपको वहाँ एंट्री नहीं दी जाएगी। ये आपके लॉगिन से मिल जाएगी एंट्री टिकट इसमें। बाकी आप इसमें देख सकते हैं, ये जो नोटिफिकेशन दिया गया है ये इसमें सारी सब कुछ कंडीशनें दी गई हैं। इसके बाद में जो कंडीशनें दी गई हैं उसमें ये लिखा गया है कि जो कैंडिडेट ऑल इंडिया के सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट कर चुके हैं उनको एंट्री टिकट का जो प्रिंट का ऑप्शन है वो नहीं मिलेगा, वो इसके लिए एलिजिबल नहीं है। इस प्रकार का इसमें दिया गया है नोटिफिकेशन। तो ये जानकारी थी इसके बारे में, ऑफलाइन काउंसलिंग rajasthan के बारे में। बाकी अपडेट मिलते ही मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।
ये संतरा हमारी पाडी ने बांधी।